पिछले सत्र में हमने यह सर्वसमिका देखी। मित्रों, अब इस सत्र में हम इस सर्वसमिका पर आधारित कुछ उदाहरण देखेंगे। इस प्रश्न को देखिए, क्या आप इसका उत्तर खोज सकते हैं? इन दो व्यंजकों को ध्यान से देखिए, आप देख सकते हैं कि यह a जोड़ b गुणा a घटा b के रूप में है। यहाँ a 2x है और b 3y है। तो हम इस सर्वसमिका का इस्तेमाल करते हुए इसे सरलीकृत कर सकते हैं। तो यह गुणनफल 2x पूरा वर्ग घटा 3y पूरा वर्ग के समान होगा और अंतिम उत्तर यह होगा। तो हम देखते हैं कि इस सर्वसमिका को इस्तेमाल करते हुए सीधे ही ऐसे व्यंजकों का गुणनफल निकाल सकते हैं। चलिए अब अगले उदाहरण की ओर बढ़ते हैं। क्या आप इसका मान निकाल सकते हैं? क्या हम यह सर्वसमिका यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं? हम देख सकते हैं कि यह a वर्ग घटा b वर्ग के रूप में है। यहाँ a पाँच दशमलव शून्य चार है और b चार दशमलव नौ छह है। तो इसका अर्थ है कि यह व्यंजक इसके समान होगा। आगे सरलीकृत करने के बाद हमें यह मिलता है। तो यह एक और तरीका है जिसमें इस सर्वसमिका को लागू किया जा सकता है। आइए हम अगले उदाहरण की ओर बढ़ते हैं। क्या आप इसका उत्तर खोज सकते हैं? हम देखते हैं कि यह व्यंजक इस रूप में है। यहाँ a तीन बटा m है और b दो बटा n है। हम जानते हैं कि हम इस सर्वसमिका का उपयोग करके ऐसे प्रश्नों को हल करते हैं। इसलिए इसमें a और b के मानों को प्रतिस्थापित करते हुए हमें यह मिलता है। इसे और सरल बनाने पर हमें अंतिम उत्तर के रूप में यह मिलता है। तो इस तरह से हम इस सर्वसमिका का उपयोग करके इस प्रकार के व्यंजक को भी हल कर सकते हैं। आइए अब इस सर्वसमिका पर अंतिम उदाहरण देखते हैं। क्या आप इस व्यंजक का उत्तर बता सकते हैं? हम इस व्यंजक को दो भागों में हल कर सकते हैं। पहला भाग यह है और दूसरा यह है। पहले भाग पर ध्यान दें, यह इस सर्वसमिका के रूप में है, इसलिए हम इसे इस प्रकार लिख सकते हैं। अब दूसरे भाग पर विचार करते हैं। हम इसे भी इसी तरह से हल कर सकते हैं, तो हमें यह मिलेगा।
अब हम इन व्यंजकों को इस व्यंजक में डालते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ऋणात्मक m वर्ग और धनात्मक m वर्ग एक दूसरे को रद्द कर देंगे, तो हमें अंतिम उत्तर के रूप में यह मिलता है। तो इस सत्र में हमने इस सर्वसमिका पर आधारित कुछ उदाहरण देखे। अगले सत्र में हम कुछ आम गलतियों की ओर नजर डालेंगे जो हम इस सर्वसमिका को इस्तेमाल करते हुए करते हैं।